जनता महंगाई से त्रस्त है और इस महंगाई के विरोध में कांग्रेस ने जनता का जो है साथ देते हुए केंद्र सरकार के खिलाफ आज विरोध प्रदर्शन किया। 7 जुलाई से लेकर 17 जुलाई तक कांग्रेस का पूरे bihar भर में प्रदर्शन था। आज आखिरी दिन राज्य स्तरीय तरीके से जो है कांग्रेस नेताओं ने सड़क पर उतरकर केंद्र सरकार के खिलाफ महंगाई का विरोध किया है। कांग्रेस नेताओं के इस विरोध प्रदर्शन में कांग्रेस नेता सड़कों पर साइकिल से तो कहीं टमटम से तो कोई नेता बैलगाड़ी से सड़कों पर कांग्रेस के नेताओं के साथ कदम से कदम मिलाते हुए दिखे। कांग्रेस नेता patna के बोरिंग रोड चौराहे से लेकर गांधी मैदान तक विरोध मार्च निकाला। इस विरोध मार्च में जो है लोगों के साथ जो है कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने सड़क पर जो है केंद्र सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। मगर इसी विरोध के करीब में एक घटना तब घट गई जब एक राहगीर चलते हुए RAHUL GANDHI के खिलाफ जो है उन्होंने नारेबाजी लगा दी, जिसके बाद जो है कांग्रेस के कुछ नेताओं ने उनके ऊपर हाथ चला दिया। आम या आम जो व्यक्ति जो है अपने रास्ते से जा रहा था, इनकम टैक्स चौराहे के पास जो है ये घटना घटी है। इनकम टैक्स चौराहे के पास जब कांग्रेस कार्यकर्ताओं का जब ये कहा जा सकता है कि विरोध प्रदर्शन पहुंचा तो वहां से पहुंच जा रहे एक व्यक्ति ने RAHUL GANDHI मुर्दाबाद का जो है नारा लगाया था। यह नारा जो है कांग्रेस नेताओं को नागवार गुजरा और उन्होंने उस व्यक्ति की जो है लप्पड़ थप्पड़ से पिटाई कर दी। कुछ तस्वीरें भी जो है वो दिख रही है उसमें कि कांग्रेस के नेता जो है हाथ उठा रहे हैं उस व्यक्ति के ऊपर और वो व्यक्ति जो है उस, उस तस्वीर में दिख रहा है कि वो बचते हुए कांग्रेस नेताओं से दिख रहा है। और इस तस्वीर के बाद जो है कुछ वीडियो भी जो सामने आया है जिसमें व्यक्ति कह रहा है कि हम क्या RAHUL GANDHI का विरोध नहीं कर सकते हैं। संवैधानिक रूप से जिस तरह से लोगों को स्वतंत्रता है अपने विचार रखने का, उसके दौरान जो है ये बातें कही जा सकती है। मगर जिस तरह से कांग्रेस कार्यकर्ताओं की तरफ से जो है एक राहगीर को आज इस विरोध प्रदर्शन के दौरान मारा गया है, इससे साफ ये बात जरूर मैसेज आती है कि जनता के हित में जो ये काम किया जा रहा है, कांग्रेस के नेताओं को जो है अब जो कहा जा सकता है कि RAHUL GANDHI के खिलाफ अगर कोई बोलते हुए दिखे तो वो उन्हें पसंद नहीं है। जनता के मुद्दे को लेकर जनता के साथ जाने वाले कांग्रेस ने राहगीर को पीट कर कहीं ना कहीं अपनी छवि जो है जनता के नज़र में थोड़ी सी धूमिल की है।